बेटी को सीने से लगाए स्पॉर्ट हुई दिपिका पादुकॉन ठीक दो महीने बाद देखी प्यारी दुआ की पहली जलक। को रिवील किया था। पर दुआ से मैच हो रहा था। ममी के सीने से चिपकी हुई दुआ पिंग कलर की पैंट पहने हुए नसर आई। हाला कि उनका फेस पूरी तरीके से ढखा हुआ था। इस दौरान रनवीर सिंग की मा अंचु भवडानी भी उनके साथ थी। पराजीस ने उनकी पहली जलक अपने कैमरे में कैद कर ली। दिपिका और रनवीर की दुआ के साथ ये पहली दिवाली थी। अक्टरस ने अभी तक बेवी का फेस रिवील नहीं किया है। लेकिन लक्षमी पूजा के खास मौके पर उन्होंने अपने घर की लक्षमी के पैरों की बहुत सुंदर सी फोटो फैंस के साथ शेयर की थी और उसका नाम रिवील किया। इस तस्फीर में दुआ ट्रेडिशनल कपडे पहने हुए नजर आईं। उन्होंने रेड कलर का सलवार सूट पहना हुआ था। इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हुए सिंहम अगेन एकपरस ने लिखा दुआ पादकोंड सिंग दुआ का मतलब है प्रेयर क्योंकि ये मेरी प्रार्थनाओं का रिजल्ट है। वही आपको बता दें कि सिंहम अगेन में दिपिका पादकोंड कॉप के रोल में नजर आईं। ये पहली बार है जब दिपिका का ये वाला लुग काफी जादा पॉपिलर हुआ है। अब देखना होगा कि आने वाले दिनों में दिपिका किस वर्क प्रोजेक्ट में नजर आती है। प्रोजेक्ट की शूटिंग करते वक्त सुनील शिटी सेट पर घायल हो गए और उनकी पसलियों में चोट लग गई है। सुनील शिटी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करके लिखा है। सुनील शिटी ने सोशल मीडिया की दुनिया में धमाल मचाय था। अमेज़ान मिनी प्लाटफॉर्म पर स्ट्रीम होने वाली सीरीज का दूसरा सीजन भी आने वाला है जिसकी शूटिंग फिलहाल चल रही है। इसके लावा सुनील मुस्ट अवीटिट कॉमेडी फिल्म वेलकम टू दा जंगल में भी नज़र आएंगे जिसका प्रोमो तहले ही सामने आ चुका है। वैसे तो ये मूवी इसी साल के एंड में रिलीस होनी थी लेकिन इसे अब आगे के लिए पोस्ट पॉन कर दिया गया है। जाते हैं और ना ही बहुत हाइफाइब बन कर जाते हैं। जाते हैं तो वही दूसरे यूजर ने लिखा विराट अपने फैन्स का दल जीतना जानते हैं। तीसरे यूजर ने लिखा कितना खुप सूरत पल है। तो वही चौथे यूजर ने लिखा दिल छू लेने वाला पल। मंजूलिका से लड़ने के लिए स्त्री की मदद लेना चाहते हैं कार्तिकार्यन। कार्तिकार्यन अभी के समय में बॉलिवर इंडस्ट्री की टॉप अक्टर बन चुके हैं। वैसे बता दें कि बैक टो बैक वो बहतरीन फिल्म में दर्शकों के बीच लेकर आ रहे हैं। इस समय कार्तिकार्यन अपनी भूल भूलिया थ्री फिल्म को लेकर चर्शा में बने हुए हैं। जिसको दिवाली के मौके पर 1st November को रिलीस किया था। जानकारी के लिए बता दें कि कार्तिकार्यन की फिल्म में परफॉर्मेंस दर्शकों के द्वारा काफी पसंद की गई। लेकिन अब इसे बीच एक वीडियो वाइरल हो रहा है जो कि एक इंटर्व्यो के दोरान का है। इस इंटर्व्यो में होस ने उनसे सवाल किया कि मनजूलिका से लड़नी के लिए आपको किसी बॉलिवोड या हॉलिवोड की आक्टर की जरूरत पड़े तो आप किसकी मदद लेंगे। उस वीडियो में कार्तिकारिन वहाँ पर बैठे हुए दर्शिकों से पूछते हैं कि कौन हल्प कर सकता है तो भीड में से आवाज आती है स्त्री। तभी कार्तिकारिन शृद्धा कपूर का नाम लेते हैं और हसने लग जाते हैं। कार्टिकारेन ने कहा कि मैं श्रिद्धा कपूर यानि किस्त्रीकी हेल्प लेना चाहँगा अब इस विडियो के बाद लोग भी श्रिद्धा और कार्थिक को साथ में देखना चाहते हैं वैसे लगातार कार्थिकारेन के इस विडियो पर कॉमेंट नजर आ रहे हैं और लोग इस पर काफी comment कर रहे हैं कि यूजर ने comment करते हुए लिखा शर्द्धा कपूर का फिल्मे एक cameo होता तो मज़ा आ जाता एक दूसरी यूजर ने comment करते हुए लिखा है कि T-सीरी एक शर्द्धा कपूर का promo song रख लो फायदे में रहोगए देखना होगा कि प्रेडिूसर्स और फिल्ममेकर्स इस बारे में थोड़ा भी सोचते हैं या नहीं क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो ये वन अफ तब बेस्ट फिल्म बन सकती है हॉरर जॉनर की सिंगा मगेन के डिंजर लंका को ही गंभीर बीमारी बोले शरीर का हो रहा है नुकसान अगर किस बीमारी से जूच रहे हैं अरजुन कपूर आईए जानते हैं मौजूदे समय में डिरेक्टर रोही चेटी की फिल्म सिंगा मगेन को लेकर रेक्टर अरजुन कपूर चरचा में बने हुए हैं इस मूवी में उन्होंने डेंजर लंका का नेगेटिव रोल निभा कर वावा ही लूटी है लेकिन इस दोरान अरजुन ने एक ऐसा खुलासा किया है जिसे जानकर उनके फैंस को जटका लग सकता है अरजुन कपूर ने हाली में अपनी गंभीर बीमारी का रास खुला है और बताया है कि वो किस तरह की प्रॉब्लम से जूच रहे हैं उनकी फिजकली और मेंटली हालत ठीक नहीं है प्रोफेशनल करियर के अलावा अपनी परसनल लाइफ को लेकर भी अरजुन कपूर सुर्कियों में बने रहते हैं हाली में एक लेटेस इंटरव्यू में उन्होंने अपनी मेंटल हेल्थ को लेकर हैरान कर देने वाला खुलासा किया है अक्टर ने बताया कि उनको हाशी मोटो थायरोइड डिटस और इम्यून भीमारी से जूच रहे हैं उन्होंने बताया कि ये मुझ पर शारेरी को और मानसिक तोर पर काफी असर डाल रही है उन्होंने कहा कि इसमें शरीर का इम्यून सिस्टम बॉडी में मौझूद थायरोइड ग्लैंट पर अटैक करता है और जिससे कई तरह की प्रॉब्लम हो जाती है इससे मेरी लाइफ स्टायल पर भी बुरी तरह असर पढ़ रहा है शरीर में एनरजी लेवल धीरे धीरे लोग होता जा रहा है एक एक्टर होने के नाते मुझे अपनी फिटनेस पर जादा फोकस करना पड़ता है जिसमें इस तरह की प्रॉब्लम्स बैरियर डालती है इस तरह से अरजुन कपूर ने हाली में अपनी आप बीती सुराई है वैसे बता दे कि सिंगम अगेन को उनकी कमबैक फिल्म के तौर पर देखा जा रहा है क्योंकि इस से पहले अरजुन की एक विलेन रिटरंस, कुट्टे और दा लेडी किलर बुरी तरीके से फ्लॉप साबित हुई थी हाली में ये खबर भी सामनी आई थी कि अरजुन कपूर उनकी लॉंग टाइम गल्फ्रेंड मलाय कारोडा से अलग हो चुके है इस मामले पर अब अरजुन कपूर ने भी मुहर लगा दिया है और बता दिया है कि वो सिंगल है और उनका ब्रिक अप हो चुका है